वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से छोटी से रिक्वेस्ट है प्लीज सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल नरुजाटा ब्लोग को साथ में बेल आइकन का भी बटन दबा दीजिए ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच दोस्तों आज मैं करने वाला हूँ कम्प्लीट कमपारिजन बीट्विटून टाटा पंच एकॉम्पलिस्ट वर्सिस एकॉम्पलिस्ट डैजल पैक की तो बने रहे मेरे साथ वीडियो के अंत तक चलिए सुरुआत करते हैं आज की ये वीडियो और बात करते हैं टाटा पं अगर हम बात करें तो सबसे उपर आपको यहां पर एलेदी डेटाइम रनिंग लाइट के जगह दिया गया है है हेलुजन पर और जस्ट उसके एडजसेंट टोन इंडिकेटर की कॉमिनीशन हुमेनेटी लाइन दिया गया है क्रोम फिनिस में हैडलाइम यूनिट में आपक जस्ट पीछे आपको हॉरन बिजिबल होगा फ्रंट बंपर पे आपको क्लैडिंग दिया गया है और इसके एयर डेम पे ट्राइरो सिप डिजाइन दिया गया है ब्लैक कलर में स्किट प्लेट भी आपको ब्लैक कलर में ही मिलने वाले हैं चलिए लेट्स गो फॉर्थ यहा चारों बॉडिक लैडिंग प्रोवाइट क्या गया है वार्भियम आपको बॉडिक कलर एलेडी टोन इंडिकेटर की कॉम्बिनेशन में जो की एलेक्ट्रिकली एड्जसेबल है फॉल्डेबल इसमें आता है फ्रंट में आपको एंटीन और वाइपर आपको नॉर्मल दिय गया है ग्रेब हैंडल आपको यहां पे बॉडिक कलर में वी पिलर सी पिलर पुरी तरह ब्लैक आउट किया गया है डोर पे आपको मोल्डिंग दिया गया है प्रोटेक्शन के लिए जैसे कि आप यहां पर देख पार हो रेयर प्रोफाइल की बात करें तो यहां पे इस वे बुखाता है दोस्तों और इंटिग्रेटेटेटेटेस्पोईलर फी दाई मांटेटेस्ट नहीं प्रॉबैट किया गया है इसके लवाइट टेल गेट के बीचों बीच दिया गए है टाटा गा लोगो जस्त उसके नीचे रिवर स्पाकिंग कैमरा पंच की ब्रैन्दिंग ब लेस एंट्री प्रोवाइट किया गया है और कैसे आइडेंटिफाई करोगे कि यह एकॉम्प्लिस्ट वेरेंट है यहां पर आप देख पारेंट पंच एकॉम्प्लिस्ट मैनुवल ट्रोंस्मिशन के साथ दिया गया है चलिए अब बात करते हैं टाटा पंच एकॉम्प्लिस्ट डैजल पैक की जिसकी प्राइसिंग जाती है 7.74 लैक एक्सोरूम प्राइस दिल ले जो कि एकॉम्प्लिस्ट वेरेंट से 45,000 एक्सपेंसिव है चलिए बात करते हैं इसके फीचर्स की फ्रेंट प्रोफाइल में हैड्लाइम यूनिट में आपको देखने क के साथ है फॉग लैंब यूनिट फ्रेंट बंपर ब्लैक लैडिंग दिया गया है जो कि इसके अश्यूभी स्टांज को बढ़ा देते हैं ट्राइरो सेब डिजाइन एर डैम पे फ्रेंट इसकी प्लेट भी ब्लैक कलर में ही प्रोवाइट किया गया है नाओ लेट्स गो दर साइट फ्रोफाइल में आपको दिया गया है 16 इंच के डियोल टोन अलोई वील साइज है 19560R16 और यहां पे आपको बॉडी कलर और वार्वियम एलेडी टोन इंडिकेटर के कॉमिनिशन में इलेक्रिकली एर्जस्टेबल यहां पर प्रोवाइट के गया है फोल्डिंग प्रोवाइट के गया है दोनों ही वेरेड में रूफ रेल अबिलेबल नहीं कराया गया है इंस्टॉल करवा सकते हैं एजन एसेसरी के तौर पे यह है एकॉम्प्लिस्ट टैसल पैक का रियर प्रोवाइल सबसे उपर आपको इंटिग्रेटेड स्पोईलर विध हाई मांट टैस्ट टाप लैम दिया गया है और बहुती अमेजिंग डिजाइन में एलेडी टेल लांप यूनिट बीच में आपको टाटा का लोगो टेल गेट के और जस्ट इसके नीचे रिवर्स पाकिंग कैमरा पंच की ब्रैंडिंग दोनों और रिफ्लेक्टर्स दिया गया है रि इंटीर की तो आपके जानकारे के लिए बता दू कि कापी हग तक इसके इंटीर दोनों ही वेरेंट के डिस्मीडर आपको देखने को मिलेगा डैस्पोर लियाउट आप देख पारे ट्राइटोन में प्रवाइट क्या गया है काफी प्रीमियम डैस्पोर लियाउट और टा में ऊपन कर लेते हैं फ्रेंट डोर ब्लैक ऑन उएट कामिनिशन है पाउर बोडर होलड में अम्रेल खोल्डर और स्पीकर प्रोवाइट क्या इसके ओपार घ्जिस्टीर डिया गे है और इसका डैस्पोर लियाऊट को चिए इस तरह और बाडी कलार इंजर प्रुंत आप वेरिंट में आपको आमरेशन नहीं दिया गया है, टूकप होल्डर, टोम भीनिस में हेंट ब्रीक, और फाइब स्पीट मैनॉल और फाइब स्पीट अम्टी गिरबॉक्स का उप्शन, और मैनॉल क्लाइमेट कंट्रोल इस दोनों ही वेरिंट में आपको मिलते है, सेंटर कंसोल में फ्लोटिंग टच स्क्रीन इंफो टेंडमेंट सिस्टम प्रॉबाइट किया गया है, जो कि सपोर्ट करता है एपल कार प्रे, अर्लवर डॉट्रो, ब्यूट्ट कनेक्टिविटी, नैविगेशन, इसके लवाब फ्लैट बॉट्टम, टिल्टेबल, थ्री स्पोग, मल्टि फंक्शन स्टेरिम इल दिया गया है, जिसके लेप्ट साइड ओडियो मांटेट कंट्रॉल, राइट साइड क्रूज कंट्रॉल दिया गया है, दोनों ही वेरिंट में, और इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर कुछ इस तरह रहने वाले है, एनालॉग, स्पीडो मीटर, आर्पे मीटर, बीच में M.I.D. दिया गया है, जिसमें आपको मिल जाते है, ट्राइब अस्स रिडेटेट सारे इन्फरमिशन, रियर कैबिन कंपर्ट के अगर हम बात करें, तो यहाँ पे टाटा अल्ट्रो से इंस्पाइड क्राब हैनल प्रोवाइट के गया है, ओपन कर रहते हैं, रियर डोर, पावर अंडोर के कंट्रॉल, ब्लैक अन वाइट कॉमिनेशन में, और यहाँ पे स्पीकर प्रोवाइट के गया है, और इसके इंटीर में, आपको यहाँ पे सीट्स पे, आमरेस्ट इस वेरेंड में नहीं मिलते हैं, इंटीग्रेटेड हैड्रस आप प्रोवाइट के गया है, फ्लोर आपको काफी हद तक यहां पर फ्लैट दिया गया है जो कि एक प्लस पॉइंट है और इसके साथ ही दोनों ही विरेंट में आपको पार्सल ट्री एबलेबल कराए गया है और स्टेरिंग विल के ठीक राइट साइट पुस से स्टार्ट स्टॉप बटन दोनों ही विरेंट में प्रोवाइट कर देते हैं और इसके रियर डोर को और अंदर बैठते हैं बाके फीचर्स की बात कर लेते हैं और यहां पर आप देख पारे हो काफी अच्छी खासी लेग रूम आपको प्रोवाइट किया गया है टाटा पंच के किसी भी वेरेंट में आप देख सकते हैं और आपको कोई भी यहां पर दिक्कत नहीं होने वाली है और इसके साथ हेड रूम भी अच्छी खासी आपको यहां पर प्रोवाइट किया गया चारो और grab handle दिया गया है, rear cabin से front की और देखें, तो dashboard layout accomplished और accomplished dazzle variant का कुछ इस तरह रहने वाला है, काफी premium dashboard layout, बहुती amazing इस सेग्मेंट में बहुती premium, टीनाइट IR बिम प्रोवाइट किया गया है, और चलिए आप boot space के अगर हम बात करें, तो यहाँ पे electromagnetic button दिया गया है, boot gate पे available कराएगा है, दोनों ही variant में accomplished और dazzle variant में, और इसके rear seat जो है, flat fold हो जाते है, 60-40 का option में आता है, left side आपको दोनों ही वेरेंट में boot lamp प्रोवाइट किया गया है, कुछ इस तरह का space, 366 लीटर का boot space, जस इसके अंडरनीत आपको 15 इंच का spare wheel दिया गया है, 185 70R15 का जो profile है, tire size और Tata की सभी गाड़ियों में अब देखने को मिलता है, tire puncture kit, जो की एक plus point है, inner side grab handle दिया गया है, जैसे grab करके आप इस तरह set कर सकते है, Tata punch में provide किया गया है, BS6 compliant 1.2 लीटर 3-cylinder naturally aspirated dyna pro petrol engine, वही 86 BSP की power and 113 Nm का peak talk generate करता है, transmission आपको मिलते है, 5-speed manual and empty gearbox का option, जहां तक safety features की बात करें तो आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि Tata punch को recently, global NCP crest test में पूरे 5-star की rating मिली है, जैसे यह बन चुकी है, इंडिया की सबसे safest mini SUV, इसके लबार Tata punch accomplished and accomplished diesel pack में आपको प्रवाइट किया गया है, dual airbag, ABS with EBD, reverse parking sensors, reverse parking camera, seatbelt reminder, driver side and co passenger side, push start stop button, keyless entry, day night IRBM, isopic child seat anchorage, pre-tentional and force limiter seatbelt, engine immobilizer, front impact beam, side impact beam, anti-theft device, speed alert system, tyre puncture kit, brake sway control, follow me home, headlamp unit, door azar warning जैसे, premium safety features प्रवाइट किये गए हैं, यह थी दोस्तों complete comparison between Tata punch accomplished versus diesel pack के आपको कैसी लगी, नीचे comment section में ज़रो बताएगा, और एक like तो बनता है, चैनल को subscribe के बाएगर बिलकुर मत चाहिएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल पे रोजा लएगी automobile sector से जुड़ी, news, reviews, stress rights, work arounds, comparison, accessories आप से साज़ा करता है रहता हूँ, तो चले दोस्तों आज के रहे बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए, thank you, धन्यवाद, जैहिए